हेलो एवरीवन दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल स्टडी विद आकाश पे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि basic strength of substituted aniline कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि किसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज़्यादा है किसकी कम है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि सब्सटीट्यूटेड एनिलीन होता क्या है, कैसे उसकी स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, तो देखिए आपके सामने ये स्ट्रक्चर बनी हुई है, एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, और यहाँ से अगर कोई भी ग्रुप अटैच हो जाता है तो इसे हम लोग सब्सटीट्यूटेड एनिलीन कहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये ग्रुप लग जाता है तो इसका सब्सटीट्यूशन हो जाता है। ठीक है, अब देखिए थ्योरेटिकली में हम आपको बताते हैं कि किस पे किस पे डिपेंड करता है, किस पे किस पे इन्वर्सली, किसके किसके डायरेक्टली। ठीक है, basic strength of substituted aniline is directly proportional to plus I effect and plus R effect. ठीक है, और inversely proportional to minus I and minus R. ये तो हो गया आपका थ्योरेटिकल और इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला। अब देखते हैं हम लोग एक एग्जांपल के माध्यम से कि क्या होता है बेसिक स्ट्रेंथ, कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। सबसे पहले आपके सामने एग्जांपल ले लिया गया है, ये देखिए एनिलीन ले लिया गया है। ठीक है, N H two N H two N H two N H two N H two. ठीक है, लेकिन जो सेकंड ग्रुप लगा हुआ है सब्सटीट्यूट, ठीक है, O C S three C S three, यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे सिंपल एनिलीन है, यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे एन ओ टू। अब मैं आपको बता दूँ डिफरेंसेस क्या है। यहाँ पे प्लस are लगा है, यहाँ पे माइनस आई और माइनस are लगा है। ठीक है, शो करने वाले ग्रुप्स लगे हैं। यहाँ पे ऑक्सीजन से जब ये अटैच है ओ सी एस थ्री लगने की वजह से प्लस are जो इफेक्ट है इसका, ये इसकी बेसिक स्ट्रेंथ को बढ़ा रहा है, दो गुना बढ़ा रहा है। ठीक है, और यहाँ पे सी एस थ्री है जो कि प्लस are effect show करता है, इसकी वजह से इसकी बेसिक स्ट्रेंथ थोड़ा सा बढ़ रही है। और यहाँ पे देखिए कोई ग्रुप नहीं है तो इसकी बेसिक स्ट्रेंथ नॉर्मल है। अब यहाँ पे देखिए जो क्लोरीन लगा हुआ ये माइनस आई इफेक्ट शो करता है, जो कि इसकी बेसिक स्ट्रेंथ को घटा रहा है। क्यों? क्योंकि basic strength of substituted aniline is inversely proportional to minus I and minus R. समझ में आ रहा है ना दोस्तों? अब देखिए लास्ट वाले में क्या है, एन ओ टू लगा हुआ है जो कि माइनस are effect show करता है, जो कि माइनस are effect show करता है थोड़ा ज़्यादा, तो बेसिक स्ट्रेंथ थोड़ा ज़्यादा घटा रहा है। ठीक है, अब देखिए सबसे ज़्यादा तो जो होता है, मतलब लेफ्ट टू राइट अगर हम लोग जाएँ इस एग्जाम्पल में, तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो रही है, डिक्रीज होती जा रही है, घट रही है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।